दोस्तों, Pradhan Mantri Awas Yojana के लिए ऑनलाइन अप्लाई होना शुरू हो चुका है। तो दोस्तों, अगर आप ऑनलाइन अप्लाई करते हैं तो दोस्तों आपको सरकार के तरफ से सहयोग राशि दिया जाता है आपको घर बनाने के लिए। तो दोस्तों, इस वीडियो में आज हम आप लोगों को बताएंगे कि आप ऑनलाइन अप्लाई कैसे करें और आप ऑनलाइन अप्लाई करते हैं तो आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा और ये कौन-कौन अप्लाई कर सकता है। तो दोस्तों, इसके लिए आपको इस वेबसाइट पर आना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं Pradhan Mantri Awas Yojana gramin। और दोस्तों यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं बेनिफिशियरी रजिस्ट्रेशन। तो दोस्तों इस लिंक से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो इससे पहले हम आपको बता देते हैं कि ये कौन-कौन अप्लाई कर सकता है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि कौन-कौन यहाँ पर अप्लाई कर सकता है। दोस्तों यहाँ पर दिया है बेघर, तो दोस्तों जिसका घर नहीं है वो अप्लाई कर सकता है। और दोस्तों दूसरा नंबर पर यहाँ पर आप देख सकते हैं जिन परिवारों के पास घर शून्य जीरो दो कमरा और कच्चे दीवार है वो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों तीसरा नंबर पर देख सकते हैं जिसके घर में 25 वर्ष के आयु कोई सक्षम नहीं है वो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों चौथा नंबर पर यहाँ पर आप देख सकते हैं 16 से 59 वर्ष के उम्र में कोई पुरुष नहीं है तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। और भी दोस्तों यहाँ पर बहुत सारा दिया गया है। तो दोस्तों इस वेबसाइट का हम लिंक दे देंगे डिस्क्रिप्शन से, वहाँ से आप इस वेबसाइट पर आके आप देख सकते हैं। और दोस्तों अब हम आपको बता देते हैं कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आधार कार्ड नंबर लगेगा और दोस्तों मनरेगा जॉब कार्ड लगेगा और दोस्तों यहाँ पर स्वच्छ भारत मिशन संख्या भी लगेगा। तो दोस्तों अगर आपका स्वच्छ भारत संख्या नहीं है तो दोस्तों इसको आप छोड़ भी सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं बैंक खाता, तो दोस्तों बैंक खाता आपको लगेगा क्योंकि दोस्तों बैंक खाता में ही आपका पैसा आएगा। तो दोस्तों अब हम आपको बता देते हैं कि आप ऑनलाइन अप्लाई कैसे करें। तो दोस्तों इसके लिए यहाँ पर आपको आना होगा। इससे पहले दोस्तों आप यहाँ पर देख लें आपको कितना पैसा मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं 1,20,000 आपको मिलेगा। और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं 1,30,000। तो दोस्तों 1,30,000 जो दोस्तों पहाड़ी क्षेत्र में है उसको मिलेगा। तो चलिए दोस्तों आपको दिखा देते हैं कि आप ऑनलाइन अप्लाई कैसे करें। तो आपको एप्लीकेशन प्रोसेस में आना है और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं बेनिफिशियरी रजिस्ट्रेशन। तो दोस्तों आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों क्लिक कीजिएगा यहाँ पर आप आ जाइएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका फॉर्म आ गया है। तो दोस्तों इस फॉर्म को आपको डिटेल्स भरना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन फॉर्म। तो दोस्तों यहाँ पर आपको सारा डिटेल्स भरना होगा। यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट, स्टेट सब कुछ यहाँ पर आप अपना पंचायत नेम यहाँ पर आपका सारा डिटेल्स को भरना होगा। और इसके बाद दोस्तों और दोस्तों यहाँ पर दूसरा सेक्शन में दिया गया है दूसरा पेज। तो दोस्तों इस पेज को भी आपको फिलअप करना होगा। और दोस्तों यहाँ, यहाँ पर सेक्शन 1 में देखिए यहाँ पर पर्सनल डिटेल्स आपको भरना होगा। और दोस्तों इसके नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर सेक्शन टू यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपका बैंक डिटेल्स को भरना होगा। और यहाँ पर देख सकते हैं सेक्शन थ्री, इसके नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका जॉब कार्ड का नंबर देना होगा। और भी दोस्तों इसके नीचे आप देख सकते हैं सेक्शन फोर। तो दोस्तों आपको सब कुछ अच्छे से फिलअप कर लेना होगा। तो दोस्तों इससे पहले हम आपको एक बात बता देते हैं, अगर आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करते हैं तो दोस्तों आपको एक यूज़र आईडी और पासवर्ड लगेगा। तो दोस्तों यूज़र आईडी और पासवर्ड तो आपके पास नहीं होगा, तो यूज़र आईडी पासवर्ड सबके पास नहीं होता है, ये किसी किसी के पास होता है। जैसे कि दोस्तों साइबर कैफ में किसी के पास होगा, जिसके पास सीएससी आईडी होगा उसके पास होगा, पैगा केंद्रों में होगा, इस सब के पास दोस्तों यूजर आईडी पासवर्ड रहता है। तो दोस्तों यूजर आईडी और पासवर्ड बहुत मुश्किल से मिलता है। तो दोस्तों अगर आपको अप्लाई करना है तो दोस्तों आपको जाना पड़ेगा, आप चाहे प्रज्ञा केंद्र जाए या सीएससी सेंटर जाए, तब जाके आपका अप्लाई होगा। तो दोस्तों ये सब सारा डॉक्यूमेंट्स लेके आप किसी सीएससी सेंटर या प्रज्ञा केंद्र चले जाएं और वहां से आप अप्लाई कर लें। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों मेरे चैनल को अगर अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत।